हेलो फ्रेंड्स, हफ्ते के सात दिन हेल्दी रेसिपी तो हम लोग खा नहीं सकते, एक दिन तो हमें कुछ चटपटा चाहिए ही। तो आज वो दिन है, बच्चों की फरमाइश पे बन रहा है पोहे से कुछ चटपटा हेल्दी सा नाश्ता। तो चलिए बनाते हैं, देर किस बात की। तो गैस पर सबसे पहले कढ़ाई पैन चढ़ाएँगे और उसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल। जो भी आप खाते हो, कोई भी आप कुकिंग ऑयल इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे तो आप यहाँ पर देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो दो चम्मच डाला है तेल, साथ में ही हम यहाँ पर डेढ़ चम्मच डाल रहे हैं सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल से इस नाश्ते में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास है तो ज़रूर से डालें और अगर नहीं है तो बेशक स्किप कर सकते हैं, पर कोशिश कीजिए कि आप इस नाश्ते में तिल ज़रूर से डालें। अब ये लिया है हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको हमने बारीक चॉप करके डाला है। प्याज आप यहाँ पर बारीक चॉप कर कर ही डालें, ना कि लंबे में। तो हमें यहाँ पर सिर्फ प्याज को ट्रांसलूसेंट करना है, यानी हल्का सा कलर चेंज होने तक ही पकाना है, ज़्यादा लाल पीला नहीं करना है। और साथ में ही हम डाल रहे हैं यहाँ पर बारीक काट कर कर करी पत्ता और थोड़ा लिया है हमने यहाँ पर हरी मिर्ची और टिंट के लिए डाला है अदरक। अदरक की मात्रा हमने यहाँ पर कम ही डाली है क्योंकि गर्मी का मौसम है, तो अदरक यहाँ पर कम ही डालेंगे। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में लिया है हमने यहाँ पर एक खीरा, जिसको यहाँ पर छिलकी के साथ ही मैंने कद्दूकस किया है और पानी के साथ ही डाला है, यानी कि इसको निचोड़ा नहीं है। खीरा डाल के इस नाश्ते को हम बना रहे हैं चटपटे के साथ थोड़ा सा हेल्दी। और जब खीरा हल्का सा भुन जाए तो इसमें एक छोटा कप पानी डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और ये डाली है मैंने कुटी हुई मिर्च एक चम्मच। आप यहाँ कुटी हुई मिर्च की मात्रा कम कर सकते हैं, मैंने थोड़ा चटपटा बनाने के लिए ज़्यादा डाली है। और साथ में डाली है मैंने यहाँ पर आधी चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर ना हो तो आप यहाँ ऑप्शन में नींबू का रस या फिर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों में अच्छे से एक उबाल आ चुका है, तो यहाँ पर गैस की फ्लेम हम कर देंगे बिल्कुल कम और कर लेते हैं छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर एक कप पोहा मैंने पहले से ही अच्छे से धोकर दो या तीन बार पानी से एक्स्ट्रा पानी इसका सारा निचोड़कर एक साइड में फूलने के लिए रख दिया था। तो ये जो पोहा है अभी हमारा अच्छे से फूल चुका है और चलते हैं अब दोबारा से गैस की तरफ। तो गैस पर जो हमने पकने के लिए मिक्सचर छोड़ा था ये अच्छे से अब यहाँ पर पक चुका है, गल चुका है। तो गैस की फ्लेम अब हम कर देंगे अब यहाँ पर बंद और इस मिक्सचर को लेके चलते हैं पोहे के पास, यानी पोहे में इस मिक्सचर को हम गरम-गरम ही ऐड कर देंगे। ध्यान रहे कि मिक्सचर हमें गरम ही ऐड करना है, ना कि ठंडा होने के बाद। तो बस पोहे को और इस मिक्सचर को हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर देंगे और इसको कम से कम पाँच या सात मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। चाहे आप ढक कर छोड़ दें या खोल कर छोड़ दें, वो आपकी मर्जी है। बस ये मिक्सचर हमारा थोड़ा ठंडा हो जाना चाहिए। तो अब ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो उबले हुए आलू, जिनको मैंने यहाँ पर मैश कर लिया था। ध्यान रहे आलू में गुठली नहीं रहनी चाहिए। तो अब आपकी इच्छा है, आप इसे चाहे हाथों से मैश कर लें या मैशर से या फिर कद्दूकस से। और साथ में एक छोटा चमचा हम डाल रहे हैं इसमें बेसन का। बेसन की जगह ऑप्शन में आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। और साथ में ही आलू के हिसाब से हमने यहाँ पर डाला है नमक। और सारी चीज़ों को अब हम यहाँ अच्छे से मिक्स करते हुए आटे को इकट्ठा करके इसका एक डो लगा लेंगे। इस नाश्ते को बनाने में बिल्कुल भी ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं होता। अगर आप इसमें ज़्यादा मसाले इस्तेमाल करेंगे तो जो इसका नेचुरल फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाएगा। तो आप इस नाश्ते को बिल्कुल इतने ही मसालों के साथ एक बार बना के देखिए। आप इसको बार-बार बनाएंगे, इतना तो मैं गारंटी से कह सकती हूँ। बस इसमें से हमने पेड़ा लिया था और इस तरीके से रोल बना के हम इस नाश्ते को कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं आज यहाँ पर इस तरीके की शेप दे रही हूँ। आप चाहे तो कटलेट की शेप भी दे सकते हैं या फिर टिकिया की। और इस तरीके से तिल लिया है मैंने और तिल से इस नाश्ते को कोट कर दिया है। ये पूरी तरह ऑप्शनल है। अगर आप नाश्ते को तिल से कोट नहीं करना चाहते तो आप ना करें, आप इसको सिंपल ऐसे ही बना सकते हैं। तो मैं एक पीस और आपको यहाँ पर बनाकर दिखा रही हूँ। बिल्कुल भी झंझटबाजी नहीं है, बिल्कुल भी डिफ़िकल्टीज नहीं है, बहुत आसानी से ये नाश्ता बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ पीसेस बनाकर तैयार कर दी हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पर सारे पीसेस बनाकर रेडी कर लेंगे। तो चलिए इनको लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल की मात्रा हमने यहाँ पर कम ही ली है क्योंकि इस नाश्ते को हम शैलो फ्राई कर रहे हैं। आप चाहे तो इस नाश्ते को ज़्यादा तेल में या डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो आप जैसे देख पा रहे होंगे, जैसे ही हमने इनको तेल में डाला है तो थोड़े बहुत तिल तेल में निकल गए। तो आप यहाँ पर तिल को चिपकाने के लिए स्लेरी का यूज़ भी कर सकते हैं, पर अक्सर मैं इस नाश्ते को बिना स्लेरी के ही बनाती हूँ, तो इस वजह से ये तिल निकल गए हैं। कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ा चिपका के बना लीजिए। बस अलटते पलटते हुए इस नाश्ते को हम गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। और ये देखिए कितना टेम्पटिंग कलर आया है। इसी तरीके से हमने सारे पीसेस बनाकर यहाँ पर रेडी कर दिए हैं। आपने पोहे से तो हज़ारों बार कई तरह के नाश्ते बनाए होंगे, पर शायद ही आपने इस तरीके से कभी ये नाश्ता ट्राई किया होगा। इसका स्वाद बिल्कुल अलग है, कम मेहनत में बहुत चटपटा और साथ में हेल्दी भी है। बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। आप इस नाश्ते को घर में छोटा-मोटा फंक्शन हो, गैदर टुगेदर हो या बच्चों की बर्थडे पार्टी हो या फिर मेहमानों के लिए कभी भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। और इसका स्वाद इतना मज़े का है, कोई बता भी नहीं सकता ये आपने किस चीज़ से बनाया है। और इस नाश्ते की एक खासियत ये है कि बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है और बहुत फुला फुला और बाहर से क्रिस्प बनता है। तो आज की रेसिपी आई हो पसंद तो वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.